दोस्तों ये है कोरबा जोकी लगबग सौव और किलोमेटर के विसाल छेतर पर फैला हुआ 36 गड़ राज्ये का एक इंडस्टियल सिटी है कोरबा को पावर कैपिटल आफ 36 गड़ के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यहां का कोईला भंडार व एंटी पीसी लिम्टेट 36 गड़ राज्ये के बिजली उत्पादन में एक एहम भूमी का अदा करते है वहीं कोरबा जिले में ही एसिया की दूसरी सबसे बड़ी ओपन कास्ट कोईला खदान है जो हर साल 140 मिलियन टन कोईले का उत्पादन करता है जो कि हमारे देश के कुल कोईला उत्पादन का 17 परसेंट है तथा आज के समय में अगर देखे तो कोरबा सहर वक्त के साथ बहुती तेजी से बदल रहा है जहां पर चोड़ी सड़कें, स्कूल, कॉलेज, मल्टीपलेक्स और बड़े बड़े रेजिडेंसियल टाउन सिब बसाए जा रहे है लेकिन कोरबा जिले के बाहरी हिस्से में रहने वाले आदिवासी समुदाएं आज भी अपने पारंपरिक संस्कृती को समाले रखे हैं अत्वा 2011 सेंसस के आधार पर देखा जाये तो कोरबा सहर की वर्तमान जनसंख्या तकरीबन 3.65 लाख निवासियों की है जिसमें की 90.75% हिंदू, 4.93% मुस्लिम, 2.99% क्रिस्चन और बाकी यहाँ पर कुछ अन्य धर्मों के लोग भी निवास करते हैं वहीं कोरबा जिले की वर्तमान साक्षर्तादर 83.65% की है जहाँ पर मुख्यता हिंदी और 36 गड़ी भासा बोली जाती है अगर इतिहास के पन्ने उठाकर देखे तो पता चलता है कि कोरबा जिले का यहाँ के कोरबा जनजाती से लिया गया था जो मुल रूप से इस छेत्र में निवास करते थे और आज भी निवास करते हैं कोरबा जिले का ट्रांस्पोर्ट इंफ्रास्टक्चर यूं तो कोर्बा सहर रेल और सडक मार्क के द्वारा 36 गड़ के बाकी सहरों से एक अच्छी कनेक्टिविटी रखता है परन्तु यहां का नजदी की हवाई एड़ा यहां से तकरीबन 220 किलोमेटर दूर राइपूर में इस्थीत है वहीं कोर्बा के रेल मार्क के बात करें तो कोर्बा जिले में कुल 6 छोटे बड़े रेलवे स्टेशन्स है जिन में से यहां का कोर्बा जक्सन सहर का परमुक और व्यस्त रेलवे स्टेशन है यह रेलवे स्टेशन हावडा नागपूर मुंबई लाइन और गेवरा रोड बि जंगो डैम, देवपहरी वाटर फॉल्स, पाम मॉल, सतरेंगा, स्मृति उद्ध्यान और चक्रेश्वर महादेव टैंपल जैसी जगों पर जा सकते हैं।